नमस्कार, आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। इससे पहले के दो वीडियो में हमने आर्थिक सर्वेक्षण के वॉल्यूम वन के अंतर्गत शामिल पहले, दूसरे और तीसरे अध्यायों पर चर्चा की है। इस वीडियो में हम चौथे अध्याय पर चर्चा करने वाले हैं। जो हमारा चौथा अध्याय है उसका शीर्षक है इनइक्वालिटी एंड ग्रोथ, कॉन्फ्लिक्ट और कन्वर्जेंस, मतलब असमानता और विकास, संघर्ष या अभिसरण। आखिर यह शीर्षक क्या कहना चाह रहा है वो देखिए। शीर्षक यह कहना चाह रहा है कि भारत के संदर्भ में अगर हम ग्रोथ रेट की बात करें और अगर हम इनइक्वालिटी या असमानता की बात करें तो इन दोनों में वृद्धि होने पर, मतलब अगर ग्रोथ रेट में वृद्धि होती है और असमानता में वृद्धि होती है तो इन दोनों में वृद्धि होने के बाद जो सामाजिक आर्थिक परिणाम प्राप्त होते हैं, सामाजिक आर्थिक परिणाम का यहां पर अर्थ है कि शिक्षा से संबंधित परिणाम, स्वास्थ्य से संबंधित परिणाम, तो ये जो परिणाम प्राप्त होते हैं, क्या ये परिणाम दोनों में वृद्धि के बाद समान होते हैं, या अगर ग्रोथ रेट में वृद्धि होती है तो ग्रोथ रेट में वृद्धि होने के बाद सामाजिक आर्थिक जो परिणाम प्राप्त होते हैं वो क्या ज्यादा अच्छे होते हैं बनिस्बत या तुलनात्मक रूप से और समानता में वृद्धि होने के बाद, या दूसरे अर्थ में अगर मैं कहूं तो असमानता में अगर वृद्धि हो रही है तो क्या उसके सामाजिक और आर्थिक परिणाम वही होते हैं जो ग्रोथ रेट में वृद्धि होने के बाद के परिणाम होते हैं। आप मतलब समझ गए। अमूमन हमें क्या पता है? अमूमन हमें यह पता है कि ग्रोथ रेट में अगर वृद्धि हो रही है तो वह अच्छी बात है, लेकिन ग्रोथ रेट में वृद्धि होने के साथ साथ क्या होनी चाहिए? असमानता में कमी होनी चाहिए। लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण ठीक इसके उलट बात करता है। आर्थिक सर्वेक्षण यह कहता है कि भारत के संदर्भ में, ध्यान दीजिएगा जो मैं कह रहा हूं, भारत के संदर्भ में ग्रोथ रेट में वृद्धि होने के साथ साथ अगर असमानता में भी वृद्धि हो रही है तो दोनों में वृद्धि के अगर परिणामों पे गौर करें सामाजिक आर्थिक संदर्भ में, तो दोनों के परिणाम सामाजिक आर्थिक संदर्भ में समान होते हैं। अब यहां अगर हम इसे उदाहरण के रूप में समझें तो देखिए आर्थिक सर्वेक्षण कहना क्या चाहता है।
मान लीजिए कि किसी स्कूल में एक एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है जिसमें जो पूर्णांक है वह पूर्णांक कितना है, सौ अंक। दो छात्र हैं ए और बी। इस परीक्षा में जिसमें कि पूर्ण अंक सौ है उसमें ए को कितना प्राप्त होता है, नब्बे, और बी को कितना प्राप्त होता है, पचास। अब जो स्कूल के प्रिंसिपल हैं उनके दिमाग में एक बात आती है, वह यह आती है कि ए को नब्बे अंक प्राप्त हुए हैं, बी को पचास अंक प्राप्त हुए हैं, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि अंक प्राप्त करने के स्तर पे इन दोनों छात्रों के बीच में समानता को स्थापित कर दी जाए। तो आखिर समानता कैसे स्थापित होगी, तो वो देखिए, ए के नब्बे अंक में से बीस अंक दे दिया जाए किसको, बी को। तो अब जो नया अंक होगा या नए अंक की प्राप्ति होगी वह क्या होगी, ए को अंक मिलेगा कितना अब सत्तर, जबकि बी को कितना अंक मिलेगा सत्तर। समानता स्थापित हो गई। और एक चीज और देखिए कि इस स्थिति में जबकि ए के नब्बे बी के पचास, तो कुल अंक कितना प्राप्त किया गया है स्कूल में, एक सौ चालीस। और इस नई स्थिति में कितना अंक प्राप्त किया गया है, एक सौ चालीस। ठीक है, ठीक। अब प्रिंसिपल ने जो सोचा और जो किया, जरा उसकी प्रतिक्रिया देखिए, प्रतिक्रिया क्या है। इस नई स्थिति में ए के मन में यह बात आती है कि अब अगली बार से उतनी मेहनत नहीं करनी है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि अगर मुझे ज्यादा अंक प्राप्त होंगे तो फिर मुझसे वह अंक लेकर किसी दूसरे ऐसे छात्र को दे दिया जाएगा जिसको कि मुझसे कम अंक प्राप्त है। यहां ए के मन में काम ना करने की भावना जगी। आइए अब बी की प्रतिक्रिया देखें। अब बी के मन में यह बात आ रही है कि अगर मैं कम मेहनत करूं तो मुझे जो ज्यादा मेहनत करने वाले छात्र हैं उसके बराबर ही अंक की प्राप्ति हो रही है, तो अगर मैं मेहनत ना करूं तो भी सही है। तो देखिए क्या हो रही है चीजें कि इस स्थिति में असमानता को समाप्त करने के लिए जो सिद्धांत अपनाए गए उस सिद्धांत में हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि एक क्लास में काम ना करने की प्रवृत्ति बढ़ रही है। दूसरी स्थिति हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि इन दोनों स्थिति में चाहे ए को नब्बे हो या बी को पचास हो, या ए को सत्तर हो या बी को सत्तर हो, क्लास के अगर कुल अंक प्राप्त करने की बात करें हम तो वह क्या है, वह है एक सौ चालीस। तो फिर क्या सही स्थिति है या क्या प्रिंसिपल को क्या कार्य करना चाहिए, वो देखिए क्या करना चाहिए। प्रिंसिपल को यह करना चाहिए कि इन दोनों के अंकों को प्राप्त करने के बाद अगले एग्जाम के लिए इन पर मेहनत करनी चाहिए और बी पर ज्यादा मेहनत करनी चाहिए। परिणाम यह होगा कि अगली बार जब फिर एग्जाम को कंडक्ट कराया जाएगा तो हो सकता है कि जो ए है उसे पंचानवे अंक की प्राप्ति हो और जो बी है उसके अंक हो सकता है कि बढ़कर पैंसठ हो जाए। तो आप यहां पर देखिए क्या हो रही चीजें, बिना अंक के वितरण किए, बिना अंकों के साथ छेड़छाड़ किए अगर मेहनत की गई है तो ना केवल ए के अंकों में वृद्धि हो बल्कि बी के भी अंकों में वृद्धि हुई। और सबसे बड़ी बात यहां पर क्या है कि अगर हम कुल अंक प्राप्ति की बात करें तो वह पहले की तुलना में हमें क्या देखने को मिल रही है, ज्यादा देखने को मिल रही है। वह अब क्या हो रही है, एक सौ साठ। तो कहने का अर्थ यहां पर यह है, ध्यान दीजिएगा, कहने का अर्थ यहां पर यह है कि अगर असमानता को समाप्त करने पर ज्यादा जोर दिया गया, बिना वृद्धि दर को बढ़ाने पर या वृद्धि दर को द्वितीयक के रूप में रखने पर, सेकेंडरी पर रखने पर, और प्राथमिक के रूप में किसको रखना है, असमानता को कम करने पर, तो होगा यह कि असमानता कम तो हो जाएगी, लेकिन अगर वृद्धि दर की हम बात करें तो उस पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन उससे भिन्न अगर एक बेहतर आर्थिक माहौल बनाया जाए, जैसे हमने यहां पर देखा कि पढ़ाई के अनुकूल एक बेहतर माहौल बनाया गया, तो एक बेहतर आर्थिक माहौल बनाया जाए और हर एक पक्ष पर कार्य किया जाए तो क्या होगा कि वृद्धि दर तो बढ़ी ही बढ़ी, ये देखिए जरा, वृद्धि दर तो बढ़ी ही बढ़ी, लेकिन हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि पहले की तुलना में बी की स्थिति क्या हो गई, ज्यादा अच्छी हो गई। तो आर्थिक सर्वेक्षण में इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि वृद्धि दर को बढ़ाने पर ज्यादा जोर दें, ना कि असमानता को कम करने पर। क्योंकि अगर हम असमानता की बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर हम असमानता को कम करने की बात कर रहे हैं तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि यह यह गरीबी के उस स्वरूप को कम करने की बात हो रही है जिसे हम कहते हैं सापेक्ष गरीबी। क्या होती है सापेक्ष गरीबी? सापेक्षिक गरीबी या सापेक्ष गरीबी, गरीबी की वह एक स्थिति होती है जिसमें एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से गरीब है, लेकिन यह व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को गरीब मान रहा है। इसका मतलब यहां पर यह है कि सापेक्ष गरीबी में हमने गरीबी का अध्ययन तुलनात्मक रूप में किया है, जबकि आर्थिक सर्वेक्षण का यह कहना है कि गरीबी के इस रूप असमानता को कम करने पर उतना ज्यादा जोर नहीं दिया जाना चाहिए। तो किस स्वरूप कर, तो वह स्वरूप होनी चाहिए कौन सी, निरपेक्ष गरीबी। निरपेक्ष गरीबी का क्या अर्थ है? निरपेक्ष गरीबी का यहां पर अर्थ है कि एक निश्चित मापदंड, से नीचे रहने वाले जो जनसंख्या के भाग हैं, उस जनसंख्या को भाग को क्या माना जाए, उसे गरीब माना जाए। और यह जो निश्चित मापदंड है, इसके लिए हम शब्द क्या प्रयोग करते हैं, बिलो। इसके लिए हम प्रयोग जो करते हैं शब्द वह है पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी लाइन। और इस पॉवर्टी लाइन से नीचे रहने वाले, मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन, उसे हम क्या मानते हैं, गरीब मानते हैं। और यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि प्रायोगिक रूप से इस बात के प्रमाण उपलब्ध हैं कि उन्नत अर्थव्यवस्था से भिन्न, ध्यान दीजिएगा जो मैं कह रहा हूं, उन्नत अर्थव्यवस्था से भिन्न भारतीय अर्थव्यवस्था की अगर हम प्रवृत्ति पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि असमानता में वृद्धि और राष्ट्रीय आय, अगर आप उसमें वृद्धि की बात करते हैं या वृद्धि दर में वृद्धि की बात करते हैं, तो दोनों के परिणाम लगभग समान प्राप्त होते हैं। कैसे, जरा देखिए इस ग्राफ को। यहां पर क्या देख रहे हैं हम कि एक कोरिलेशन दिखाया जा रहा है, किसमें, असमानता में और इनकम पर कैपिटा, मतलब प्रति व्यक्ति आय के बीच में। और उदाहरण के रूप में जहां एडवांस्ड इकोनॉमी को लिया गया है, वहीं भारत के राज्यों को भी इसमें शामिल किया गया है। और एक तरफ इनकम इनइक्वालिटी को लेकर ग्राफ बनाया गया है और दूसरी तरफ नेशनल इनकम पर कैपिटा को लेकर ग्राफ बनाया गया है। आधार क्या रखा है, हेल्थ आउटकम्स। देखिए ग्राफ क्या दिखा रहा है उस पर गौर कीजिए आप कि इनकम इनइक्वालिटी अगर एडवांस्ड इकोनॉमी में बढ़ती चली जा रही है, देख रहे हैं आप यहां जीरो, इनकम इनइक्वालिटी क्या हो रही है, बढ़ती चली जा रही है, तो जो हेल्थ आउटकम है अगर हम उस पर गौर करें तो हम ये क्या देख रहे हैं कि यह बेटर से, मतलब अच्छी स्थिति से वर्स, मतलब खराब होता चला रहा है, मतलब नकारात्मक परिणाम दिख रहे हैं हमको, किसमें, इनकम इनइक्वालिटी के संदर्भ में। अब जरा आ जाइए इस पर, नेशनल इनकम पर कैपिटा के संदर्भ में, ठीक है। यहां हम क्या देख रहे हैं कि अगर नेशनल इनकम पर कैपिटा में वृद्धि हो रही है तो स्थिति क्या दिख रही है कि जो हेल्थ इंडेक्स है उसमें हमें सकारात्मक दिख रही है, सकारात्मकता दिख रही है, मतलब पॉजिटिविटी है, ऊपर की ओर ग्राफ है, मतलब कि यह वर्स कंडीशन से किस कंडीशन की ओर जा रहा है, बेटर कंडीशन की ओर जा रहा है। यह तो हो गई एडवांस इकोनॉमी की। अब जो बात आर्थिक सर्वेक्षण में कही गई है, अब उसकी देखें पुष्टि कैसे होती है। भारत के संदर्भ में क्या लिया यहां पर, यहां भी इनकम इनइक्वालिटी लिया और यह है गिनी, गिनी कोएफिशिएंट। अगर आपने गिनी कोएफिशिएंट को पढ़ा होगा तो हमें यह पता है कि गिनी कोएफिशिएंट जनसंख्या के या संपूर्ण जनसंख्या में इस बात की माप करता है कि आय का वितरण समान रूप से हुआ है या समान रूप से नहीं हुआ है। दूसरे अर्थों में आय के वितरण संबंधी जो माप करता है वह गिनी कोफिशिएंट के द्वारा की जाती है। ठीक है, गिनी कोफिशिएंट में जीरो से एक के बीच आय असमानता की माप होती है। अगर किसी देश के द्वारा गिनी कोफिशिएंट जो प्राप्त किया जाता है वह समय के साथ साथ अगर उसके मान एक की ओर बढ़ते हैं, जैसे मान लें कि किसी एक निश्चित अवधि में पॉइंट फाइव प्राप्त किया, फिर दूसरी अवधि में पॉइंट फाइव फाइव प्राप्त किया, फिर किसी तीसरी अवधि में पॉइंट सिक्स प्राप्त किया। इसका मतलब क्या है कि समय के साथ साथ गिनी कोफिशिएंट का मान किसकी ओर बढ़ रहा है, एक की ओर बढ़ रहा है। इसका अर्थ है कि समाज में जो आय का वितरण है वह समान रूप से नहीं हो रहा है। और अगर ठीक या उल्टी स्थिति में हो, मतलब एक अवधि में पॉइंट सिक्स, फिर उसके बाद की अवधि में पॉइंट फाइव फाइव, फिर उसके बाद की अवधि में पॉइंट फाइव, इसका मतलब यह है कि उस देश में क्या प्रवृत्ति देखी जा रही है कि जनसंख्या के जो भाग है उसमें आय वितरण जो है वह क्या हो रहा है, समान हो रहा है, क्योंकि जो गिनी कोफिशिएंट का मान है वह किसकी ओर बढ़ रहा है, वह बढ़ रहा है एक की ओर। तो ये बात होगी गिनी कोफिशिएंट की। चलिए हम इधर आते हैं। देखिए यहां पर हमें क्या देखने को मिल रहा है कि गिनी कोफिशिएंट का मान यहां पर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और बढ़ने का मतलब यहां पर है, बढ़ने का मतलब यहां पर है कि असमानता बढ़ रही है। अगर असमानता में वृद्धि हो रही है तो हेल्थ इंडेक्स क्या शो कर रहा है, जरा ग्राफ को देखिए आप। हेल्थ इंडेक्स ये शो कर रहा है कि स्वास्थ्य जो सूचकांक है उसमें हमें स्थिति अच्छी दिखने को मिल रही है, मतलब ये जो वर्स है उससे किधर की ओर जा रहा है, वो बेटर कंडीशन की ओर जा रहा है। ये भारत के संदर्भ की बात कर रहा हूं। अब हम आते हैं पर कैपिटा के इनकम के संदर्भ में, प्रति व्यक्ति आय के संदर्भ में। यहां भी क्या शो, ये शो कर रहा है, शो यह कर रहा है कि जैसे जैसे प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती चली जा रही है, वैसे भारत के संदर्भ में जो स्वास्थ्य सूचकांक है, इस स्वास्थ्य सूचकांक में सुधार की स्थिति दिख रही है, मतलब ये वर्ष से बेटर की ओर जा रहा है। तो जो आर्थिक सर्वेक्षण करता है वो यह कह रहा है कि एडवांस इकोनॉमी से भिन्न भारत के संदर्भ में असमानता में वृद्धि और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, इन दोनों के जो सामाजिक आर्थिक परिणाम हैं, ये सामाजिक आर्थिक परिणाम लगभग बराबर दिखते हैं। फिर आगे देखिए एक और सूचकांक, फिर एडवांस इकोनॉमी और इंडियन स्टेट्स।
यहां पर एजुकेशन आउटकम्स को लिया गया और ठीक हमें वही प्रवृत्ति देखने को मिल रही है, क्या कि इनकम इनइक्वालिटी एडवांस इकोनॉमीज में जैसे बढ़ती चली गई वैसे ही एजुकेशन आउटकम्स मतलब जो शिक्षा से संबंधित परिणाम है उसमें गिरावट देखी जा रही है। लेकिन इससे भिन्न जैसे प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती जा रही है वैसे ही एडवांस्ड इकोनॉमीज में, उन्नत अर्थव्यवस्था में जो एजुकेशन आउटकम्स है उसमें हमें सकारात्मक परिणाम दिख रहे हैं, मतलब वह वर्स से बेटर की ओर जा रहा है। जबकि इससे भिन्न भारत के संदर्भ में क्या देखने को मिल रही है स्थिति कि जैसे असमानता में वृद्धि हो रही है, मतलब गिनी कोएफिशिएंट का मान बढ़ रहा है, वैसे ही एजुकेशन आउटकम्स की हम बात करें तो यह वर्स से बेटर की ओर जा रहा है, मतलब खराब स्थिति से अच्छी स्थिति की ओर। जबकि पर कैपिटा इनकम की बात करें तो उसमें भी हमें वही स्थिति दिखने को मिल रही है। यहां भी देखिए क्या हो रही है कि इसमें बढ़ोतरी हो रही है और जो एजुकेशन आउटकम्स है उसमें भी हमें यहां क्या क्या देखने को मिल रही है, अच्छी स्थिति देखने को मिली है। और ये ऐसा नहीं कि केवल एजुकेशन आउटकम्स की बात हो रही है, हेल्थ आउटकम्स की बात हो रही है, बल्कि अगर आप अलग अलग घटकों को लो, जैसे कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात कीजिए आप, जीवन प्रत्याशा की बात कीजिए, इन्फेंट मोर्टेलिटी की बात करें, शिशु मृत्यु दर की बात करें, बर्थ एंड डेथ रेट्स की बात करें, फर्टिलिटी रेट की बात करें, अपराध की बात करें, मानसिक स्वास्थ्य की बात करें, तो सब में यही प्रवृत्ति देखी जा रही है। अब देखिए कि गरीबी को कम करने के संदर्भ में अगर गरीबी की बात करें तो गरीबी को कम करने में किसकी भूमिका ज्यादा है, वृद्धि दर में बढ़ोतरी का या असमानता में कमी का? तो जो परिणाम निकलकर आए हैं उसके अनुसार यह बात कही जा रही है कि अगर मान लें कि सैंतीस प्रतिशत जो गरीबी का प्रतिशत सैंतीस प्रतिशत, उससे घटकर अगर बाईस प्रतिशत अगर गरीबी का प्रतिशत है तो कितना परसेंट इसमें गिरावट आई है, पंद्रह परसेंट। अगर इस पंद्रह परसेंट को सौ प्रतिशत मान लिया जाए तो तो पचासी प्रतिशत गरीबी को कम करने में योगदान है किसका, असमानता में कमी का। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि अगर भारत में गरीबी की दर में कमी करनी है, जो कि हमने देखा सैंतीस प्रतिशत से बाईस प्रतिशत, तो अगर गरीबी की दर में कमी करनी है तो हमें करना क्या होगा कि वृद्धि दर पर हमें मुख्य फोकस रखना होगा। असमानता में अगर वृद्धि हो रही है तो उस पर अभी ध्यान देने की उतनी आवश्यकता नहीं है। हाँ, निरपेक्ष गरीबी जो है उस पर ध्यान देने की जरूर आवश्यकता है। और यहां जो आपने ये देखा कि गरीबी के प्रतिशत में जो कमी हो रही है उससे संबंधित जो आंकड़े दिख रहे हैं, ठीक यही परिणाम निकल कर आते हैं किसमें, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में, मतलब बहुआयामी निर्धनता। आखिर क्या होती है बहुआयामी निर्धनता?
तो बहुआयामी जो निर्धनता है या मल्टी डायमेंशनल जो पॉवर्टी है, इसको मापने के लिए एक इंडेक्स होता है जिसे हम कहते हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। यह गरीबी मापने की एक अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली होती है और इसे ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा वर्ष दो हज़ार दस में विकसित किया गया था। तो बहुआयामी निर्धनता सूचकांक के अंतर्गत जनसंख्या के उस पूरे भाग में यह देखा जाता है कि इसमें गरीबी की तीव्रता कितनी है, कितनी इंटेंसिटी है गरीबी की, और उसके लिए जो आधार लिया जाता है, अगर उन आधारों पर हम गौर करें तो मुख्य तीन आधार होते हैं: स्वास्थ्य, शिक्षा और लिविंग स्टैंडर्ड, मतलब जीवन का स्तर। हेल्थ के अंतर्गत फिर दो हैं उपमाप हैं, चाइल्ड मोर्टेलिटी और न्यूट्रिशन। शिक्षा के अंतर्गत देखिए फिर क्या है, दो माप हैं, ईयर्स ऑफ स्कूलिंग और school attendance. Years of schooling का मतलब है कि नामांकन की अवधि कितनी रही है स्कूल में, और जो स्कूल अटेंडेंस इसका मतलब यह है कि स्कूल में उपस्थिति कितनी रही है, दोनों में फर्क है। आगे लिविंग स्टैंडर्ड के अंतर्गत क्या क्या शामिल है वो देखें। इसके अंतर्गत छह उपमाप हैं, कुकिंग फ्यूल, सैनिटेशन मतलब स्वास्थ्य, ड्रिंकिंग वाटर, हाउसिंग आवास, इलेक्ट्रिसिटी विद्युत और एसेट्स परिसंपत्तियां। तो इन तीन मुख्य माप और इन दस उपमापों के आधार पर किसी देश में जनसंख्या में यह बात देखी जाती है कि इस जनसंख्या के कितने भाग में गरीबी की तीव्रता उच्च है और यह कितनी उच्च है, और गरीबी की जो तीव्रता की माप जो उच्च दर पर देखी जाती है उससे कितना कितने लोग संख्या में प्रभावित है या जनसंख्या का कितना प्रतिशत उससे प्रभावित है। अब जरा पॉलिसी इंप्लीकेशंस देखते हैं वो क्या है। पॉलिसी इंप्लीकेशंस के अंतर्गत जो बात कही गई वह यह कही गई है कि एडवांस इकोनॉमी से भिन्न, मतलब उन्नत अर्थव्यवस्था से भिन्न, भारत के संदर्भ में ग्रोथ और इन्फ्लेशन इनका आपस में कोई विरोध नहीं है, इनके आपस में किसी प्रकार की कोई संघर्ष की स्थिति नहीं है। या फिर दूसरे अर्थ में यह कहें कि ग्रोथ और इनइक्वालिटी इन दोनों के आपस में किसी प्रकार के संघर्ष की स्थिति नहीं है, बल्कि ये दोनों एक दूसरे के समान है, कन्वर्जेंस है इनमें। फिर यहां पर यह बात कही गई है कि भारत में जो विकास की नीति है उसमें ज्यादातर जोर इस बात पर रहनी चाहिए क्या कि कैसे हम वृद्धि दर में और ज्यादा से ज्यादा तेजी लाएं, क्योंकि जितनी ज्यादा वृद्धि दर में तेजी आएगी उतनी ही बड़ी मात्रा में हम क्या करेंगे, लोगों को गरीबी रेखा से निकाल पाएंगे। मतलब ये कि वृद्धि दर पर सरकार को ज्यादा से ज्यादा जोर देना चाहिए। क्यों? इसलिए क्योंकि जितना बड़ा अर्थव्यवस्था का आकार होगा उतना ही संभव हो पाएगा रीडिस्ट्रीब्यूशन करना। रीडिस्ट्रीब्यूशन करने का मतलब यहां पर यह है कि समाज के उस भाग के लिए बेहतर स्वास्थ्य, शिक्षा और मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति को सहज रूप से बनाए रखना। तो सौ रुपए में जितना समाज के गरीब भाग के लिए व्यवस्था संभव हो पाएगी, उससे ज्यादा कहीं हजार रुपए में जो समाज का गरीब भाग है उसके लिए व्यवस्था कर पाना आसान होगा। तो जो ये चौथा चैप्टर है, इस चौथे चैप्टर के अंतर्गत जो सवाल यह पूछा गया था कि ग्रोथ और अगर हम बात करें इनइक्वालिटी, तो इन दोनों में संघर्ष की स्थिति भारत के संदर्भ में या इन दोनों में एक अभिसरण है, तो जवाब यहां पर है कि इन दोनों में एक अभिसरण है और सरकार को ग्रोथ पर ज्यादा जोर देना चाहिए। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नए चैप्टर के साथ। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.